नमस्कार, मैं लिली आपका लिली स्टिप्स टॉक में स्वागत करती हूँ, तो बढ़ते हैं टॉपिक की तरफ, और हाँ, शुरू करने से पहले आप मुझे कमेंट के माध्यम से बताए कि मैं कैसी दिख रही हूँ क्या आप भी चाहते हैं कि अपने फोन पर अंड्रोइट के अलावा कुछ और भी चला सकें कमपनी कोडवीवर ने लाइनिक्स बेस्ट सिस्टम के साथ वाइं का 3.0 वर्जन लांच किया है जिसकी सहायता से आप एपी के पैकेज इंस्टॉल कर सकेंगे इसके बाद अपने गूगल पिकसे या फिर वन प्लस टी पांच जैसे स्मार्टफों को विंडोज बना सकेंगे वाइन 3.0 जो लिनग्स आधारित सिस्टम पर काम करता है इसे रिलीज कर दिया गया है इसके जरे आप अपने इंड्रोईड डिवाइस पर विंडोज अपस चला सकते हैं अब तक वाइन यूजर लाइनिक्स या उनिक्स जैसे उप्रेटिंग सिस्टम पर ही विंडोज अपस चला सकते थे भी Office Computer की तरह लगे तो आप Vine Download सवसे इसे डाउनलोड कीजिए. इसे डाउनलोड करने के बाद आप Android पर भी Windows चला सकेंगे. इसमें फुल स्क्रीन विंडो डिस्पले, स्टॉप में यू से लेकर आडियो वा बेसिक ग्राफिक भी वैसे ही होंगे. Vine 3.00 उन डिवाइसेज के साथ ज्यादा अच्छा काम करता है जो X86 पर हैं, आम प्रोसेसर पर इतना अच्छा नहीं चलेगा. 1993 में शुरू किया गया, Vine एक स्वतंत्र और खुली सोर्स कम्पेट पे लिया है जो कि Microsoft Windows के लिए विक्सित कम्प्यूटर प्रोग्राम यूनिक्स चैसी ऑपरेटिंग सिस्टम पर चलने की अनुमती देता है. विनिलिब नामक एक सॉफ्ट्वेयर लायबरेरी के साथ, डेवलपर विंडोस को संकलित करते हैं ताकि उन्हें अन्य सिस्टमों में पोर्ट कर सकें. Vine कम्पेटिबल प्रोग्राम का डाटाबेस रखता है. Vine 3.0 Android स्मार्टफोन पर एक एप के रूप में इंस्टॉल कर सकते हैं. इसकी लिंग डिस्क्रिप्शन में दे दी है आप वहाँ से इस सॉफ्ट्वेयर को इंस्टॉल कर सकते हो. तो यही थी अपडेट. विडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद.